इसë क्वेश्चन resilient सभाइन, बलसन और रटेष वो किसी की साखा हैं वह कुष्टन अग्जाम में पूछा जता है तो से साखां का esse sith Cornell की चाहें हैं सिरुमोर की साखा on एंसर होगा वो होगा option C 1969 1969 में जो था वो सिमला नगरपालिका कमेटी को भंग कर दिया गया था next question है question number 18 question number 18 which of the following district has the largest number of assembly constituencies निम्मलिखित मैं से किस जीले में जो हो सबसे अधिक विधानसवा क्षेत्रों की संक्या है आपके चार option दी गई है तो question number 18 देखें काफी important question है यह भी question number 18 का सही answer जो होगा option भी मंडी मंडी में जो हो सबसे अधिक legislative assembly की जो है seats है अच्छा यह तो options आपके पास दी गई है अगर मान लीजिए आपसे जेनरली question पूछा चाहिए आपके पास options ना दी गई हो तो कौन सा ऐसा अधिक है हिमाचल प्रेश का जहां पर सबसे अधिक विधानसवा की यह आप कमेंट करके जुरुटाई यहां पर देख लीजिए आपका options दी गई है इन आपसे आपको डिसाइट करना है बट आपके पास options नहीं दी गई है आप बताइए का कमेंट करके कि सबसे अधिक जो है कौन से दिस्टिक में मंडी की मैं आपको उता देता हूं मंडी में जो है वो दस विधानसवासियत से हमाचल पर देमें इस कौन से दिस्टिक में स्टित है शिळणी को इस तैस हां हुमाचल पर देख कर चुके हैं रिखतीं देखे में आप्स चैन इसके लावा हिमाचिल प्रदेश में पार चाल्ब में पड़ता है जो की डिष्टिक हमिलपूर में पड़ता है कर्चम की रिष्टिक की नौर में पड़ता है और यह एक सरोल हो गया जो कि डिस्टिक चंबा में पढ़ता है तो इन डिस्टिक के इन शीप ब्रीडिंग फारम भेड़ प्रजन केंद्रों के नाम आप प्याद रखिए Question No.21 है According to 2011 census which district of Himachal Pradesh has lowest literacy rate Option B चंबा जो होगा अच्छा अगर आपको वीडियो helpful लगते हैं तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेर करना न भूलें और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी के साथ इस वीडियो को डिसकस करें ताकि आगे भी हम इस तरह की वीडियो बनाते रहें अगर आप लोगों का रिस्पॉंस अच्छा मिलता है तभी इस तरह की वीडियो हम आगे बना सकते है नेक्स्ट क्वेशन है Question No.22 है When Himach प्रदेश का गठन 1948 में हुआ था सबसे छोटी ठकुराइन जो थी वह कौन सी सबसे छोटा प्रिंसली स्टेट जो था वह कौन था तो Question No.22 का जो सही अंसर जो आपके पास होगा वह होगा Option D जो है इसका सही अंसर है कुठार जो था वह सबसे छोटा प्रिंसली स्टेट था Next Question No.23 है Himachali who was captain of Indian hockey team that won gold medal at 1964 Summer Olympic at Tokyo कौन से Himachali थे जुन्होंने 1964 में जो Summer Olympic hockey के हुए थे टोक्यो में वहाँ पर जो था वो gold medal जीता था आपके चार option दी गई है तो Question No.23 का सही अंसर जो है वह है Option चरण जीत सिंग चरण जीत सिंग जो था इनका नाम था Next Question No.24 है who was Raja of Mandi when Guru Govind Singh visited उस समय मंडी के राजा कौन थे जब Guru Govind Singh के द्वारा जो था वह मंडी विजिट किया गय था चार option दी गई है तो इस question का option B जो है वह सही अंसर है Question No.24 का option B सिध सेंग जो है वह सही अंसर है Question No.25 है who founded the city and fort of Nahan in 1621 1621 में नहान की city और Nahan के fort का जो खोश थी वह किस ने की थी किस के द्वारा established किया गया था देखिए Question No.25 का जो सही अंसर है जो आकवास होगा वह होगा option B करम परकास करम परकास जो है Question No.25 का सही अंसर है नेक्स्ट क्वेशन है Question No.26 क्वेशन है गांधी मडर ट्राइल इन 1948 वस कंड़क्टेड इन गांधी मडर केस की सुनाई जो थी 1948 में कहां पर हुई थी तो गांधी मडर केस की सुनाई 1948 में जो था वो हुई थी पिटरॉफ में इस क्वेशन को मैं कहीं बार आक सा डिसकस कर चुका हूँ पिटरॉफ में इसके सुनाई हुई थी नेक्स्ट क्वेशन है Question No.27 क्वेशन है शिमला वाजदी हेट्वेटर ऑफ एग्जाइड गौर्मेंट प्रॉम 1942 टू 1945 शिमला जो है कौन से देश की निर्वासित सरकार का हेट्वेटर रह चुका है 1942 से 1945 के बीच चार ओप्शन दी गई है तो Question No.27 का सही अंसर जो होगा वो होगा Option C बर्मा सरकार का मुख्यालिया हिमाचल प्रदेश में रह चुका है 1942 से 1945 के बीच में यह क्वेशन भी काफी इंपॉर्टन क्वेशन है और एलाइड मैक्सर क्वेशन पूछ जाते है Question No.28 है माता सरवारी का मं देए Question B Exam Point of View से आपके लिए Important है Next Question No.29 जो है वह बेरा डोल सोलर पावर प्रजेक्ट कहां पर स्थित है बेरा डोल 5 मेगा वाट का सोलर पावर प्रजेक्ट है वह हिमाचल प्रदेश के कौन से डिस्टिक में स्थित है तो बेरा डोल सोलर पावर प्रजेक्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश होर्स ब्रीडिंग फार्म हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर जो है वो होर्स ब्रीडिंग फार्म स्थिखते है घोडा प्रजनन के इंदर स्थिखते है तो हिमाचल प्रदेश के लारी ऑप्शिन सी जो है वो सही इंसर है लारी में स्थिखते है घोड प्रस्टिते प्रस्टिते प्रस्टिते